बॉलिवूड एक्टर विवे कविराई बॉलिवूड के जान एमानिय अभीनेता में से एक है उन्होंने अपनी पहली फिल्म से ही बॉलिवूड में एक खास पहचान बनाई हुई है उन्होंने बॉलिवूड में एक से बढ़कर एक फिल्में दी है वह अकसर सोचल मीडिया पर किसी ना किसी बज़े से सुर्ख्यों में रहते हैं इसके अलावा वह अपनी लव लाइफ को लेकर भी अकसर सुर्ख्यों में रहें दरसल अब तक एक्टर का कई लड़कियों के साथ रिलेशन रह चुका है जिसके चलते उन्होंने खुद सुर्ख्या वड़ोरी है बता दे कई एक्टरेस संख रिष्टे को लेकर एक्टर काफी चर्चा में रहे लेकिन उनके कई रिष्टे ठीक से नहीं चल पाए कुछ रिष्टे इतना कमजोर थे कि वह कुछ समय तक ही चल चके जिसको लेकर भी वह चर्चा में रहे इसके साथ ही उनका ब्रेक अप भी खबरों में रहा है अभी हाल इने एक्टर ने खुझ अपनी लव लाइफ को लेकर कई बड़े खुलासे किये हैं जानकारी के मुताबित एक वक्त था जब एक्टर अपनी लव लाइफ को लेकर कंट्रोवर्शिल हुआ करते थे जिसकी वज़े से उनका कई बड़े सितारों की साथ पंगे भी हो चुके हैं ऐसे में उन्हें फिल्म में प्रड्यूजर काम देने से इंकार कर देते थे जिसके चलते एक्टर के हाथों से कई बड़ी फिल्में निकल जाया करती थी अभी एक्टर ने अपनी लाइफ के बारे में बताती हुए कहा कि लब लाइफ में खराब अनुबगों के बार वो एक ऐसे मोड पर आ गए थे जब वो सिर्फ केजूल रिलेशन्शिप में रहना चाहते थे उन्होंने ये भी बताया कि अब तक उन्होंने अपनी जिन्दगी में जितनी भी लड़कियों को डेट किया उतना खुद को अकेला पाया एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा कि रिलेशन्शिप में मैंने सबसे अधिक नीचा महसूस किया जिसकी बज़े में सबसे ज़्याद चिड़ चिड़ा और कड़वा वन गया एक्टर ने आगे इंटर्व्यू देते हुए कहा कि ऐसा भी समय आ गया था ज़न में सिर्फ केजूल रिलेशन्शिप में रहना चाता था मैंने ऐसा ही किया लेकिन बाद में मैंने प्रियाम का अलवा से 2010 में शादी कर ली अब एक्टर दो बच्चो के पापा है